किसी गाव में एक किसान रहता था, इस संसार में वो बहुत ही गरीब था, उसके पास जमीन का एक छोटा सा चो कड़ा था जिस पर वो खेती करता था, उसका गुजारा अत्यंत कठिन तरीकों से होता था, एक दिन सूरज की गर्मी चरम सीमा पर थी, परंतु किसान हमेशा की तरह खेत में काम कर रहा था, पसीने से लथपत किसान बुआई के लिये खेत जोत रहा था, इसी बीच खेत में खुदाई करते समय जमीन से एक बड़ा सा लकडी का बकसा मिला, किसान ने सावधानी से बक्षे को निकाला पहले तो उसके समझ में नहीं आया कि बक्षे का क् आखिर उसने बक्षे को खेत के बाहर रख दिया, उसे साफ करके जो रोटिया वो घर से लाया था वो बक्षे में रख दी और अपने काम में जुट गया, दोपहर को जब वो खाने के लिए रोटिया निकलने के लिए बक्षे के पास गया तो हैरान रह गया, उसमें रोटि जंगफली का दाना डालो तो तुरंट उसमें से असी, दाने निकल पड़ते, किसान ने त्रिप्थ होकर खाना खाया और उसके बाद किसान संतुष्ठ होकर बकसे को घर ले, आया, बकसा मिलने के बाद किसान बहुत खुश था, उसे लगा कि उसके सब दुख अब दूर समय गुजने के साथ साथ उसके बकसे के बारे में गाव के जमीनदार को पता लगा, जमीनदार बेहद लालची था और उसे लगा कि ऐसी ही जादूई चीज पर तो उसका अधिकार होना, चाहिए, उसके आदेश पर जमीनदार के लच्ठे किसान को पकड़ कर ले आएं, उ इस भूमी से मिला से है, वो मेरी जमीदारी में आती है, इसलिए बता उस बकसे पर किसका अधिकार बनता है, किसान बोला, ये ठीक है, वुजूर की यह भूमी आपकी जमीदारी पर आती है, पर बकसा जिस खेट से निकला है, उस पर मैं खेटी करता हूँ, अता इस बकसे मेरा अधिकार बनता है वहां जो उसने बकसे का जो जादू देखा तो वो मंत्री के पास जाकर सारी सच्छाई बता दी मंत्री ने जमीनदार को बुलाया फिर उसे डराते हुए कहा हमें पता चला है कि तुम्हारे पास एक जादूई बकसा है उसे तुरंथ हमारे हवाले कर दो इसी जादूई बकसे को हाथ से निकलते हुए देखकर जमीनदार की हालात खराब होने लगी उसने मंत्री जी से बहुत विनंती की पर मंत्री नहीं माना बकसा पाकर मंत्री मत्वाला हो गया विरोधियों को यह अच्छा मौका मिल गया उन्होंने बकसे के साथ साथ मंत की खबर भी राजा तक पहुचा दी बकसे की बात सुनकर राजा अधीर हो उठा वो अपने सेनापती के साथ मंत्री के घर जा पहुचा उसने कहा देश की सारी जमीन राजा की होती है इसलिए जादूई बकसे पर भी उसी का हक है मंत्री ने बिना देरी किये बकसा राजा को दे दिया, जादूई बक्से को पाकर राजा प्रसन हो गया, सबसे पहले राजा ने जादूई बक्से की मदद से अपनी खजाने की वृद्धी की, फिर राजा को उस बक्से की सुरक्षा को लेकर चिनता हुई, राजा हर कीमत पर उस बक्से को अपने साथ रखना, चाहता थ राजा ने सोचा की इसका रहस्य अग्याद करना चाहिए की आखिर इस बकसे में हैं क्या, ये जानने के लिए राजा उसमें प्रवेश कर बैठा, जब बाहर निकला तो उसके पीछे पीछे असी राजा बाहर निकलें, असली राजा का कुछ पता नहीं चलता था, वे राज स सिंगहासन में कबजा करने के लिए एक दूसरे से लड़ने लगे, ये जानकर किसान को बेहत दुख हुआ, वो अपने आपको कुसने लगा कि कितना अच्छा होता कि मैं बक्से को जमीन में ही गड़ा, रहने देता, किसान गिर गिराया, लेकिन जमीनदार ने बहुत धमकाया बक्सा पाकर जमीनदार बहुत खुश हुआ, मगर किसान का रो रो कर बुरा हाल था, जमीनदार की अब चांदी हो गई, वो जो चाहता बक्से में डालता और उसे कई गुना पाकर खुश हो जाता, कुछ लोगों ने जादूई बक्से की खबर मंत्री जी के पास पहुचा पहले तो उसे विश्वास नहीं हुआ फिर उसने अपने विश्वस्ट सेवक को बक्से की सच्चाई पर रखने के लिए भेजा